तो आई जानते हैं आज का टोपिक क्या आप कपड़े शिवशिकर्ण के बारे में जानना चाहते हैं जानना चाहते हैं कि कपड़े से किसी भी अस्तरी पूर्श का वशिकर्ण किस तरह से किया जाता है तो मैं अभी आपको एक बड़ा ही महत्तपुर्ण उत्परभावशली वशिकन मंतर बताऊंगा जो कि आपको सिर्फ 60 सेकिंड में असर दिखा सकता है येस इन 60 सेकिंड यदि आप किसी अस्तरी को अपने वश्च में करना चाहते हैं तो उसके किसी भी स्रीर पर पहने हुए कपड़ों से वशिकन मंतर यानि कि किसी भी कपड़ों से आप उसका वशिकन कर सकते हैं जो कि बहुत ही आसान है या फिर क्या आप अपने प्यार को वश्च में करना चाहते हैं हमारे यहाँ पर वश्च में मंतर के दोरा किसी को अपने वश्च में करने की रीत बहुत ही परानी है यह पुराने जमाने जे चला आ रहा है कि अगर आपको किसी को अपने वश में करना हो या उसके अपनी बात मनवानी हो तो कपड़ों सी वशिकर्ण बहुत ही प्रानी विश्वशनिया और परभावशाली प्रियोग है तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं आपका प्यार अपके वश में हो जाए या फिर आपका कोई दुश्मन है जिसे अपने आप बश में करना चाहते हैं और अपनी बात मनवाना चाहते हैं तो आज हम ऐसी मंतरा बताने जा रहे हैं जिसका इस्तेमाल कर आप आसानी से किसी को अपने वश में कर सकते हैं तो इसके लिए हमारी वीडियो को पूरा जुरूर देखेगा तो चलिए जानते हैं आज की टोटके तो प्रिये जनों सबसे पहले अपना करना ये है कि मंगलवा के दिन आपने किसी भी दिसका वशीकन करना है कोही हो पूरुष हो या फिर अस्त्री या फिर आपका प्यार कोई गल्फ्रेंड आपने उसकी कोई भी पहनी वस्तर लेनी है आपने स्वस्तर को अलका सा काट कर किसी भी आग में चला देना है और उसके बाद आपने उस कपड़े को अपने हाथ में लेकर हमारे द्वारा जो वीडियो में मंतर डाला गया है और जो स्क्रेंट पर दिखाई दे रहा होगा तो उसका जाप आपने करना है 51 बार उसे किसी भी लाल कपड़े में बांद कर अपने किसी भी चलते पानी में बहा दे रहा है और बोलना है जिस किसी कभी में वश्यकर्ण करना चाहता हूँ वह मेरे पूरी तरह से वश्य में हो जाए अब आप देखेंगे कि कैसे जिस किसी कभी आपने वशिकर्ण किया था वे आपके कब जिम्याना शुरू हो गया है आगर आप दोस्तों चाहते हैं किसी कभी वशिकर्ण करना तो हमारे टोटकों को जरूर अपनाएगा इसके साथ आगर टोटका करते समय